अब यहाँ देखिए, ये पीछे से हाथ उठाया और ये सामने का लोग अचानक से साइड हो गया। अब ये लोग सर झुका के खड़े थे, इन लोगों को कैसे पता चला कि पीछे वाला हाथ उठाया? ये लोग क्या पीछे से देखता है? ये सेम चीज फिर से हुआ, जब ये लोग दौड़ रहा था तो ये सामने वाला जो दो लड़का है ये आगे था, लेकिन ये पीछे वाला रुक गया तो ये लोग भी रुक गया। अबे तुम लोगों को पता कैसे चला कि वो रुक गया? तुम लोग कैसे पीछे देख लेते हो? अब इस बैल बुद्धि को ही देख लीजिए, ये सबके सामने कह रहा है
इसके बारे में किसी को पता नहीं चलना चाहिए।
कि किसी को पता चलना नहीं चाहिए। अब बताइए, ये तो वही बात हो गई ना कि पापा ने बोला है पापा घर पे नहीं है। ये बुढ़ा रॉकी के डर से चाय पी नहीं पा रहा था, लेकिन गौर से देखा तो इसके कप में चाय ही नहीं था। क्या अंकल हम लोग को चुतिया बना रहे थे? अब इसको देखिए, यहाँ पर ये चेन से बंधा हुआ है हाथ और इस चेन से ही ये लटक रहा है। मतलब कितना ज्यादा वजन इस चेन के ऊपर है, ये टूटा नहीं। लेकिन यही चेन जब इसने ऐसे किया तो टूट गया। अब ये चेन लोहे का है या फिर थर्मोकॉल का है मुझे पता नहीं। आप लोगों को अगर पता है तो प्लीज कमेंट करके जरूर बताइए। ये कौन सा गुंडे है, ये किससे ट्रेनिंग मिला है इस लोगों को जो इसको मारने के पहले होए होए करके मुंह से आवाज कर रहा है। यहाँ पर जब एक्शन सीन हो रहा था तो ये रॉकी एक रॉड उठाया और इन लोगों को मारा। तो जब इनको मारा तो ये रॉड छोटा दिखा रहा था, लेकिन अगले ही सीन में जब ये घूम के मारा तो ये रॉड अचानक से बड़ा हो गया। ऐसा लग रहा था कि ये खुद के रॉड से मारामारी कर रहा है। कभी छोटा तो कभी बड़ा, कभी छोटा तो कभी बड़ा।
तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं।
अब इसे जो छुरा लेके काटने के लिए आया था, ये यहाँ पर वही छुरा लेके बैठा हुआ है और उसी चीज से धार दे रहा था। लेकिन ये जब यहां से निकला तो इसके हाथ में वो छुरा नहीं था। अब अचानक से इसके पास ये छुरा कहां से आ गया? और यहाँ पे देखिए, ये रॉकी यहाँ पर छुरा लेके बैठा हुआ है और ये सब लोग जो इतने दूर से उसको देखा तो डर गया, जैसे कि वो इंसान नहीं डायनासोर है। और इनके पास ऑलरेडी गन था, ये दूर से उसको मार सकता था, लेकिन मारा नहीं। ये लोग सब भाग गया उसको देख के। अबे वो इंसान ही तो है, भूत थोड़ी है जो देख के भाग जा रहा है। अब देखिए अचानक से ये गाना शुरू हो गया और इतने सारे लोग नाचने के लिए चले आए। अब जब मारामारी हो रहा था, इतने लोगों को ये अकेला मार रहा था, तब तो ये लोग नहीं आए। अब जैसे ही नाच गाना चालू हुआ तो सब लोग आ गए।
अब ये देखिए यहाँ पर धूप निकला हुआ है एकदम और अचानक से बारिश शुरू हो गया। अब ये तो नेचुरल चीज है, कभी-कभी ऐसा होता भी है, धूप में बारिश होता ही है, चलो मान लेते हैं। लेकिन बात ऐसा है, ये एक शर्ट पहन के खड़ा है और ये जैकेट पहन के खड़ा है। एक्चुअली इन लोगों को देख के मुझे समझ में नहीं आ रहा एक्चुअली सीजन क्या है, ना समर है ना विंटर है, फिर धूप में बारिश भी हो रहा है। अब धूप में बारिश होता है लेकिन वो बरसात के मौसम में होता है। लेकिन ये क्या, रॉकी भैया तो जैकेट पहन के खड़ा है, शायद उसको ठंड लग रही थी, इतना मारामारी करके आया, शायद एनर्जी डाउन होगा, तो एक एनर्जी ड्रिंक पीना चाहिए था ना। अपना रॉकी भैया तो मारे थे एक ही को, लेकिन ये गिर गया दो। ये तो वही बात हो गई ना, ये एक तीर से दो निशाने। अभी तक जिन लोगों को डाउट था ये एक तीर से दो निशाने कैसे होते हैं, उनको तो अब समझ आ जाना चाहिए। अब मूवी मैंने देख लिया 56 मिनट, लेकिन जब यहाँ पर दिखा रहा था अभी तक 30 मिनट का रिकॉर्डिंग हुआ। Can you believe that? अब इसने इशारा किया माचिस का, इसके पास माचिस नहीं है। फिर इसने अचानक से एक तिल्ली निकाला और मोनी की पेट से जला लिया और माचिस जल भी गया, क्योंकि मोनी तो हॉट है ना। लेकिन एक बात मुझे समझ में नहीं आया, जब माचिस जलाया तो मोनी के पेट में कुछ नहीं हुआ, लेकिन यही चीज जब सोल्जर में दिखाया था, इसके दांत से माचिस जलाया था तो इसका दांत पूरा जल गया था। फिर बिपाशा ने भी जिगर से बीड़ी जलाया था, अब पता नहीं जिगर तो दिखाया नहीं, वो जला था कि नहीं जला था। अब उसके पास तो माचिस नहीं था, लेकिन यहाँ पर जब ये पेट्रोल का टैंक लेके आता है तो इसके पास माचिस चला आया। यहाँ पर गौर से देखिए, बाइक पे कुछ भी लगा नहीं है। जब ये आ रहा था तो इसके बाइक पे अचानक से बम आ गया। फिर ये बाइक जाके गिरा गाड़ी के ऊपर, लेकिन ये बाइक ब्लास्ट नहीं हुआ, ये गाड़ी ब्लास्ट हो गया, लेकिन बम लगा था बाइक के ऊपर। फिर बम फटा और ये सब लोग ऐसे गिर गया। फिर जब रॉकी आया तो ये लोग उठा, फिर मारामारी हुआ और फिर से गिर गया। लेकिन मजे की बात तो ये है, ये लोग पहले जैसे गिरा था, फिर मारामारी करने के बाद भी एकदम सेम पोजीशन में गिर गया।
ओ भाई मारो मुझे, मारो मारो मुझे, मारो मारो। नहीं ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है।
इन लोगों को लाके इन लोगों के पीठ पे गर्म लोहे से नंबरिंग कर रहा था, सबके पीठ पे नंबरिंग किया। फिर जब बाद में दिखाया इसके पीठ पे तो एकदम टैटू जैसा लग रहा था। वो जो गर्म लोहे से घाव किया था वो एकदम मिट गया और यहाँ पर टैटू बन गया। चलो मान लेते हैं हो सकता है, लेकिन जब सबके पीठ पे नंबरिंग हो रहा था तो ये क्या, बाकी लोगों के पीठ पे तो नंबरिंग है ही नहीं। अब यहाँ गौर से देखिए इस ग्लास में कितना पानी है। फिर ये पानी पिया, फिर पानी पीने के बाद भी गिलास में उतना ही पानी है। अबे तो पिया क्या तूने?
अबे मुझे क्या पता, मुझसे पूछे जा रही है बार बार।
अब यहाँ पे देखिए गौर से, इस लॉरी के सबने दो ड्रम रखा हुआ था। फिर जब सीन चेंज करके दिखाया तो यहाँ पर सामने अचानक से चार ड्रम हो गया। फिर बाद में दिखाया तो दो ड्रम दिखाया, फिर जब चेंज किया तो फिर से चार ड्रम हो गया। अब ये ड्रम क्या लुक्का छुपी खेल रहा था, कभी दो कभी चार।
क्या बढ़िया था गुरु।
इस एंगल से जब दिखा रहा है तो बच्चा रो रहा है, लेकिन जब इस एंगल से दिखा रहा है तो बच्चा एकदम शांत सो रहा है। बच्चे ने शायद बोला होगा।
I am camera conscious.
और रॉकी की मां को कैंसर था, जो मुंह से खून की उल्टियां हो रहा था, आपको तो पता ही होगा। लेकिन जब उसका मां का मरने का टाइम आया तो ये खांसी का दवा लेके आया। ये बहुत पुराना पैटर्न है, हर मूवी में यही दिखाता है। कोई भी मरने के टाइम पे ये खांसी वाला दवा लाता ही है, चाहे बीमारी कोई भी हो, लेकिन दवा यही वाला लाएगा। इसे हम बॉलीवुड दवा कहते हैं। अब ये कहानी है रॉकी की। और रॉकी जब बचपन में दिखा रहा था तो उसका बाप नहीं था। अब बाप मर गया या फिर भाग गया, ये सब कुछ भी नहीं दिखाया था। और इन लोगों को ये कहते हुए भी सुना,
बिन बाप का बच्चा है, माँ तेरी कितनी मदद करेगी, बाप चाहिए क्या?
लेकिन अब यकीन नहीं करोगे, जब चैप्टर टू देखा तो इसका बाप कहीं से टपक गया। अब इसको चेन से बांध के ला रहा था, लेकिन ये चेन से बांध के ला रहा था, लेकिन ये चेन ढीला क्यों है? ये चेन को तो टाइट होना चाहिए था। जब चेन से खींच रहा है तो चेन तो टाइट होना चाहिए, ये कैसा लॉजिक है?
बात तो सही है।
अब यहाँ पे देखिए, ये तीन कैदी को ला रहा था, दो कैदी का हाथ बंधा हुआ है, लेकिन रॉकी का हाथ खुला हुआ है। जबकि इसको गार्ड लेके आया, फिर भी इसका हाथ खुला क्यों है? जब इसको पानी के अंदर डुबाया तो यहाँ पर दोनों गार्ड था, फिर जब पानी से उठा तो यहाँ पर एक गार्ड हो गया। और जब ये गरुणा को मारा तो इसके पीछे से दोनों ही गार्ड गायब हो गया।
क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है। अरे सर क्या बात।
अबे कहाँ गए? मैं गार्ड को नहीं ढूंढ रहा, मैं आप लोगों से कह रहा हूँ कहाँ गए? अगर इतना दूर तक आप वीडियो देख चुके हैं तो एक लाइक तो बनता है ना बॉस। और आप मेरे वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।